हाई दोस्तो आज मैं आपको बताऊंगा वीवोवी 7 के कुछ हिडन फीचर्स और ये वीवोवी 7 हिडन फीचर्स का पार्ट 2 है देखें पूरा वीडियो तो दुस्तो ये रहा Vivo V7 अगर आप फोटोग्राफी पसंद करते हैं तो आप इस फोन को लेना पसंद करेंगे अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा तो आप आप बट्रे पे क्लिक करके देख सकते हैं तो शुरू करते हैं विव फोन के कुशिद फीचर पहला फीचर है कि कैसे आप अड़ कर सकते हैं विजट को अपने होम स्क्रीन पर और कस्टमाइज कर सकते हैं तो इसके लिए आपको होम स्क्रीन पर यहापर होल्ड करके रखना है और जैसे कि आप अड़ कर पाएं किसी भी widget को यहाँ पर आपको सारी widgets मिल जाएंगी जिसमेंसे आप कोई भी widget अपने home screen पर डाल सकते है यहाँ पर आप sliding screen को change करके अपने home screen को customize कर सकते है अगला feature ए game mode अगर आप अपने phone में gaming खेलना पसंद करते है तो आप इस mode को जरूर on करिए जिसके जर्ये आप बिना किसी disturbance के gaming कर पाएं अपने phone में सेटिंग में जाएंगे और game mode को access करिए access करने के बाद इसो on कर दीजे यहाँ पर आपको game दिख जाएगी उस पर click करिए और सारे option को enable कर दीजे enable करने के बाद आप बिना किसी disturbance के gaming कर पाएंगे gaming करते वक्त आपके सामने कोई भी call याप से कोई भी SMS नहीं आएगा और इसे की आप अपने game को enhance कर पाएंगे तो अगला feature है कि कैसे आप lock कर पाएंगे apps को recent section में recent section में आप app को lock करके किसी भी app को recent section से जाने से रोक सकते है अगर आप किसी article को पढ़ रहे तो आप उसे lock करके recent section से जाने से रोक सकते है यापर मैं article को open करता हूँ यापर किसी भी app को open कर देता हूँ यापर आप उसे push करके lock कर सकते है अगर आप click करते close all पर तभी भी app वो close नहीं होगी इस तरह से आप lock कर सकते है और उसे बाद में open कर सकते है यापर आप lock का icon देख सकते है इस तरह से आप recent section में किसी भी app को lock कर पाएंगे अगला feature है smart click इसके जरिये आप अपने phone को simple बना पाएंगे यापर आप setting में जाके उसे access कर पाएंगे इसे on कर दीजे बाद में आप इसे भी function को set कर सकते है अगर आप volume down को hold करके रखते है तो वो function होगा जैसे कि turn on flash, turn on flash open camera, open any app आप hold कर सकते है उसे काम कर सकते है जैसे कि turn on flash इस तरह से आप अपने phone को simple बना पाएंगे तो अगला feature है कि कैसे आप smart motion का use करके आप अपने phone को pro जैसे use कर पाएंगे आप setting में जाएए smart motion पे click करिए और उसे enable कर दीजे smart way पे click करके आप सारी option को enable कर दीजे आप function को भी देख सकते tap करके इसे enable करने के बाद अगर आप किसी भी gesture को डालते है जैसे कि e या फिर swipe down या फिर आप add the rate डाल सकते email open करने के लिए इस तरह से आप अपने phone को pro जैसे use कर सकते इस तरह से आप अपने phone को gesture से pro जैसे use कर पाएंगे low battery पे भी अप low battery पे भी phone को use कर पाएंगे तो notification पैनल में आप super saver mode को open करिए तरन और करने के बात उसे ओके कर दीजे आप फोन को लो बैटरी बे भी यूज़ कर पाएंगे यहापर आपको सिंपल इंटरबेस मिल जाएगा आप यहापर कॉल कर पाएंगे SMS पड़ पाएंगे यहापर आपकी लॉंचर भी वह ऐसा हो जाएगा यहापर आप सिंपल ही ओपन कर पाएंगे यहापर आप एक्जिट भी कर पाएंगे सूपर सेवर मोड से यह थे कुछ फीचर तो दोस्तों यह थे कुछ इड़न फीचर जो शायद आपको नहीं बता होंगे अगर आपको वीडियो चलगा तो लाइक करिए इस वीडियो को अपने दोस्तों साथ जरूर शेयर करिए अगर आपने पाट वर नहीं देखा तो आप आई बटन पे क्लिक करके उसे भी देख लीजे अगर आप इस तरह के और वीडियो देखना चाते तो हमारे चैनल को लाइल बटन पे क्लिक करिए और बेल आइकॉन पे क्लिक करिए ताकि आप मेरे फ्यूचर वीडियो मिस ना कर दे और थैंक यू पर वाचिंग माई वीडियो